सभी को नमस्कार। careerfirst चैनल पर आपका स्वागत है। डिक्टेशन लिखने के लिए तैयार रहें। अच्छा मैटर है, ध्यान से लिखेंगे। रेडी, स्टार्ट। आज संपूर्ण मानवता आतंकवाद से त्रस्त है। आशा की जा रही थी कि 20वीं सदी के दो दो महायुद्धों की महाविभीषिका के इतिहास में दर्ज होने के साथ-साथ विश्व मानवता शांत एवं सृजनात्मक युग में प्रवेश करेगी, लेकिन बीती सदी के अंतिम चरण और नई सदी के शैशव काल का घटनाचक्र नई त्रासदियों की दिशा में घूमता दिखाई दे रहा है। आतंकवाद के रूप में प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष छाया युद्धों, प्रॉक्सी वार का अंतहीन सिलसिला चल पड़ा है। अगणित दुर्दशाओं से जूझते पिछड़े और विकासशील देशों के अतिरिक्त जानलेवा विलासिता से लदे समृद्ध देश भी आतंकवाद की सशक्त और जटिल गिरफ्त में हैं। विश्व महाशक्ति अमेरिका भी इसका अपवाद नहीं रहा। भारत सहित दक्षिण एशियाई देश तो इसमें लगातार झुलस ही रहे हैं। यह दावानल जल्दी थमेगा, इसके आसार संप्रति दिखाई नहीं दे रहे हैं। आतंकवादियों तक तकनीकी विकास भी पहुंचता रहा है। फिर भी यह आशा नहीं थी कि आतंकवाद के प्रसारक परमाणु बम तकनीक तक पहुंच जाएंगे, किंतु पाकिस्तान के परमाणु वैज्ञानिक ए क्यू खान द्वारा परमाणु तकनीक को लीबिया जैसे देशों को चोरी छिपे उपलब्ध कराने से महाविनाश की आशंका बढ़ती जा रही है। भारत की परमाणु प्रौद्योगिकी को विदेशों में बेचे जाने का मामला भी प्रकाश में आया है। सोवियत संघ से अलग हुए देशों के वैज्ञानिकों द्वारा भी ऐसी ही ओछी हरकतें की गई हैं। अब यह स्वीकार किया जाने लगा है कि परमाणु, जैविक और रासायनिक अस्त्रों की पहुंच से आतंकवाद के रचयिता बहुत दूर नहीं हैं। वस्तुतः कुछ देश आतंकवाद को मजहब के कारण या बदले की भावना से बढ़ावा दे रहे हैं और उनके द्वारा मानवता का महाविनाश कराया जा सकता है। आतंकवादियों द्वारा रासायनिक और जैविक हथियारों के प्रयोग की संभावनाएँ तो बहुत ही बढ़ गई हैं, क्योंकि इस कार्य में अधिक पूंजी निवेश की आवश्यकता नहीं पड़ती। अमेरिका में एंथ्रेक्स की पुष्टि की अनेक घटनाएँ और विश्व के अनेक अन्य देशों में एंथ्रेक्स की पुष्टि और आशंका की बात सामने आने के बाद लगभग पूरे विश्व में जैव आतंकवाद का भय लोगों में व्याप्त होता जा रहा है। एंथ्रेक्स पशुओं का एक रोग है और बेसिलस एंथ्रेसिस नामक बैक्टीरिया के संक्रमण से होता है। विश्व में आतंकवाद अनेक स्तरों पर सक्रिय है। सुविधा की दृष्टि से इसे निम्न श्रेणियों में विभाजित किया जा सकता है। एक, क्षेत्रीय या राज्य स्तरीय, राष्ट्रीय, सीमा पारीय, उपमहाद्वीपीय एवं महाद्वीपीय और अंतर्राष्ट्रीय, लघु स्तरीय, मध्य स्तरीय और वृहद स्तरीय श्रेणियों में भी इसे रखा जा सकता है। इसका श्रेणी निर्धारण, इसकी कार्यशैली, प्रभाव, क्षमता, कार्य क्षेत्र, संसाधन, नेतृत्व, चरित्र, विचारधारा व लक्ष्य, समर्थन, दायरा जैसे कारणों पर निर्भर करता है। उदाहरणार्थ, इस्लामी आतंकवाद और फांसीवाद आतंकवाद को अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद या वृहत स्तरीय आतंकवाद की श्रेणी में रखा जा सकता है।